नमस्कार दोस्तों, क्लास नाइंत महाराश स्टेट बोर्ड मैथमाटिक्स पार्ट फर्स्ट चप्टर नूमबर टू, रियल नूमबर्स प्रेक्टिस सेट 2.3 जो भी बेसिक पॉइंट थे, इसके पहले दो वीडियो इस प्रेक्टिस सेट के लिए हमने बनाये हैं तो वहाँ पे बेसिक पॉइंट जो हैं, वो हो चुके हैं तो अभी हम प्रेक्टिस सेट के कॉश्चन सॉल करेंगे और जो भी बेसिक कंसेप्ट है, उनको थोड़ा थोड़ा रिवाइज करते रहेंगे तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को अनुरोद है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें बेल आइकउन प्रेस करें, जिससे के आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन भी मिल जाए अब देखें, फर्स्ट जो कोशन है, वो है, स्टेट दॉर्डर आप दी सर्ट्स गिवन बिलो जो भी सर्च दिये गए है, उनकी ओर्डर हमें लिखनी है, ओर्डर क्या होती है, दिखें, अगर कोई यंत रूट आफ ए, ऐसा सर्ड है, तो यह जो यं होता है, that is the order of this सर्ड, यह order होती है, तो यंत रूट इसे हम कहते हैं, कि यंत रूट आफ ए, तो यं की वैलिव मतलब order होगी, अब की वरूट आफ सेवन, अब जब ऐसा हो, तो इसे हम स्क्यूरूट कह लाता है, स्क्यूरूट आफ त्री, यहाँ पे टू होता है, और यहाँ पे त्री रहा तो की वरूट होगा, और फोर्थ रूट, फिप्थ रूट, फोर के आगे जो नमबर्स हैं, उन्हे फोर्थ रूट, फिप्थ रूट, शिक्स रूट ऐसे हम रीट करते हैं, तो यह की वरूट आफ सेवन है, तो यहाँ पे जो ओर्डर होगी वो त्री होगी, फाइट इन्टू स्क्यूरूट आफ ट्वेल, अब फाइव मल्टिप्लिकेशन में हैं यहाँ पे कॉंस्टन्ट लेकिन सक्यूरूट, जो है मतलब वो 2nd रूट ही है, तो इसके आउर्डर होगी 2, फोर्थ रूट आफ 10, ओ डर होगी 4, सक्यूरूट आफ 39, यहाँ पे सक्यूरूट मतलब 2 होता है, तो order 2 होगी, क्यूरूट आफ 18, तो ओर अज़र होगी 3 नेक्स्ट क्वेशन है सेकेंड क्वेशन स्टेट वीच आप दो फोलिंग आर्शेट्स और जिस्टिफाई अब देखिए अगर कोई सर्ड है यान्त रूट आप आप एज सर्ड इव यान इस ग्रेटर देन वन यान की वैल्यू वन से ग्रेटर होगी य아न इस Templar इसका मतलब इन नेच्ब नमबर है सेट चप्टर में हमने लिया है जो सिंबल होता है वो नेच्ब नमबर के लिए होता है स्मॉल इन शूड बी नेच्बर नमबर तो इससे हम कहते हैं स्मॉल इन बिलॉंस टू까지 टू का सिंबल होता है belongs to का मतलब यह element इस set में होगा तो small n natural number होगा ऐसे लिखिए आप या फिर ऐसे लिखिए कि small n is a natural number natural number मतलब यह जो point होगा n जो number होगा decimal point में नहीं होगा 3.7, 4.2 ऐसे नहीं होगा तो 2, 3, 4, 5 ऐसे हो सकता है तो n के value ऐसे होनी चाहिए 2, 3, 4, 5, 6 और nth root of a should be irrational nth root of a is irrational अगर a irrational है अब irrational है इसका मतलब क्या है कि जो एक cube root या square root जो है fourth root वो cancel नहीं होना चाहिए अब cancellation कब होता है suppose square root हमने ले लिया 4 का square आता है 16 तो अगर हम 16 का square root ले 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 तो four answer आएगा अब suppose हमने three का square ले लिया तो nine nine का square root हम ले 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 तो यहां पर three आएगा अब two का अगर हम cube लेते हैं two को three times multiplied two into two into two two into two four four into two eight two का cube eight होगा तो cube root of eight eight का cube root two होगा तो ऐसे में cube root of eight third नहीं है square root of nine third नहीं है square root of sixteen third नहीं है तो यहां पर cube root of eight का मतलब three की pair बनेगी cube root के लिए अब हम first question solve कर लेते हैं cube root of 51 अब देखे cube root of 51 51 के अगर हम prime factor find कर लें तो 17 और 3 आ जाएंगे तो तीन का में एक भी group यहां पर नहीं मिलेगा तो यहां पर ऐसे में लिखना है cube root of 51 is irrational because cube root of 51 is irrational अब irrational का reason लिखने की जुरुत नहीं है और 3 belongs to capital N 3 natural number है hence cube root of 51 is a third यह third है अब second question देखे fourth root of 16 16 का fourth root तो 16 के हमें prime factor find करना है तो पहले two से divide होगा two eight is a sixteen फिर two four is a eight two two is a four two is a two one two three four four times two आगया तो अब देखे fourth root of 16 को हम ऐसे लिख सकते है two into two into two into two अब fourth root है तो हमें four का group बनाना है अब जिनका four का group बन गया उन सभी के लिए एक नमबर इन में से एक जो है वो इस root के बाहर आएगा मतलब two अब fourth root of 16 के लिए two which is which is rational यह rational है hence fourth root of 16 is not a third यह third नहीं है next जो question है वो fifth root of 81 अब 81 का fifth root तो हमें 81 के prime factor find करना है 3 से divide होगा 3, 2 जा 6, 2 remainder 3, 7 जा 21 3, 9 जा 21 3, 3, 9 3, 3, 3 अब यहाँ पे 3 का four का एक group बन गया तो हमें five का group चाहिए तो fifth root of 81 होगा three into three into three into three which is irrational irrational है अब irrational कब होता है जब यहाँ का root cancel नहीं हुआ cancel कब होता है यहाँ पे जितना भी root हो यंत root उतनी pair same number की यहाँ पे बननी चाहिए उतना उतना नमबर का एक group जो है बनना चाहिए तो fifth root है तो five का एक group यहाँ पे बनना चाहिए था तरही का जो नहीं बना इसलिए फिप्त रूट इसका हम find नहीं कर सकते easily मतलब कि decimal point के सिवा नहीं आए गाई तो decimal point में आ गाए तो अगर root decimal point में आ रहा है और यह complete square नहीं है यहाँ का नमबर यह complete fifth power नहीं है 81 किसी भी number का natural number का fifth power नहीं है तो इसका square root fifth root जो है वो irrational आएगा तो यह irrational हुआ hence fifth root of 81 is not assert यह assert नहीं है अब fourth question square root of 256 256 जैसे के हमें पता ही है square root मतलब prime factor find करने की जरुरत नहीं है 256 16 का square है तो 16 into 16 आप करके देखे 256 आएगा square root of 56 is equal to square root of sorry 16 hence square root of 256 is rational अगर यह rational हुआ तो यह assert नहीं होगा तो hence square root of 256 is not a third यह assert नहीं है अब जो next fifth question है वो देखे cube root of 64 64 का cube root अब 64 का cube root हमें पता ही है 4 है देखे 4 into 4 into 4 4 for the 16 16 for the 64 तो इसका cube root होगा 4 अब 4 rational number है तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि cube root of 64 is rational is cube root of 64 is not a third यह third नहीं है तो आपका पता चल गया होगा कि कौन से third होते हैं और कौन से third नहीं होते हैं अब एक last question है square root of 22 by 7 अब 22 by 7 यह जो number है वो decimal point में आता है और 22 by 7 किसी भी number का मतलब किसी भी natural number का square नहीं है तो हमें square root find करना है तो root 22 by 7 is irrational यह irrational है and square root of 22 by 7 is a third यह third है अब देखें यहाँ पे 22 by 7 decimal point में नमबर आता है 22 by 7 यह rational number है अब देखें rational मतलब real rational और irrational यह दोनों नमबर real number होते हैं और square root या क्यूरूट के अंदर अगर real number है तो वो third होता है तो चाहें यहाँ पे decimal point में नमबर हो या fraction में हो third होगा लेकिन यह positive real number होना चाहिए negative number नहीं होना चाहिए तो square root के अंदर अगर negative number रहा तो क्या होता है square root of suppose minus 4 हमने ले लिया तो 4 2 का square है लेकिन minus 4 किस number का square है अब देखें minus 4 अगर हम ले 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 तो ऐसे जो दो numbers same हो और उनका multiplication minus 4 आता हो minus multiplication आने के लिए एक plus और एक minus number होना ज़रूरी है तो same number कोई भी हमें नहीं मिलता तो ऐसे numbers को जिनका square root negative मतलब negative number का square root यह complex number या imaginary number कहलाता है उसे हम सिर्फ imaginary कर सकता है ऐसे number जो है वो exist नहीं होते जैसे कि square root of minus 4 तो यह 11 और 12 में complex number एक chapter है वहाँ आप detail में पढ़ोगे तो यहाँ पर इतना ही समझना ज़रूरी है सिर्फ कि negative number का अगर हमने square root ले लिया तो वो imaginary आता है square root, fourth root even जो root होगा वो अगर हमने ले लिया तो वो imaginary आता है तो ठीक है दोस्तों इसके बाद जो part होगा मतलब question number 3 से आगे वो हम आगे आने वाले next videos में cover करेंगे टीके thank you